हाँ जी दोस्तों, तो आज मैं आप लोगों के साथ एक और अच्छा टॉपिक है जो वो लेके आया हूँ, ठीक है। बड़ा ही मज़ेदार टॉपिक है, concurrency के साथ होगा। तो आपने क्या करना है, बेसिकली मज़े से सुनना है, ठीक है। तो हम इसको बेसिक एग्जांपल से लेके एडवांस एग्जांपल तक पूरा देखेंगे ताकि हमें ये टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग हो जाए। बड़ा ही मज़ेदार टॉपिक है। तो इसका रिलेशन किसके साथ है बेसिकली, पहले मैं वो कंसेप्ट जो है वो आपको क्लियर कर दूँ। इसका जो रिलेशन है वो है हमारी मेमोरी के साथ। अब मेमोरी के साथ हमें क्यों रिलेट करना है किसी चीज़ को? अब क्या होता है, जब हम लार्ज सिस्टम के साथ डील कर रहे होते हैं, या आप कह सकते हो किसी एक्सपेंसिव ऑपरेशन के साथ डील कर रहे होते हैं, और हमें बोला जाता है कि आपने जो मेमोरी है वो मिनिमल यूज़ करनी है, मतलब बहुत कम कंज्यूम करनी है, तो वहाँ पे इस टॉपिक का पूरा पूरा आप कह सकते हो वैल्यू है, ठीक है, अगर आपने ये समझा होगा। तो इसमें अब बेसिकली है क्या, तो मैं आपको पहले ये बेसिक प्रोग्राम जो है वो समझाता हूँ, then हम इसके अंदर वो मेमोरी सेव करने वाली चीज़ें जो हैं वो इंक्लूड करेंगे, then आगे हम एडवांस एग्जांपल के ऊपर मूव। तो जिन लोगों ने मेमोरी जो है वो बचानी है ना, तो वो तो इस टॉपिक को ध्यान से सुन लें। तो चलिए अब बढ़ते हैं, अब देखते हैं इसको ध्यान से और लाइन बाय लाइन हर एक चीज़ को सीखेंगे, समझेंगे, then हम इस चीज़ को अचीव करेंगे। तो यहाँ पे क्या है, हमने एक स्ट्रक्ट डिक्लेयर किया हुआ है जो कि सम ऑब्जेक्ट नाम से है, ठीक है। उसके अंदर एक वेरिएबल है जो कि एरे ऑफ बाइट्स का है। इसमें कुछ हार्ड एंड फास्ट था नहीं, तो इसीलिए इसके हम आगे चलते हैं। तो आगे क्या है, एक फंक्शन डिक्लेयर किया हुआ है जो कि क्रिएट ऑब्जेक्ट का है, जो कि क्या कर रहा है, एक चीज को रिटर्न कर रहा है, जो कि क्या है, पॉइंटर ऑफ सम ऑब्जेक्ट। अब ऑब्वियसली बात है, अगर इसका रिटर्न टाइप है तो ये रिटर्न भी कर रहा होगा उस चीज को। तो यहाँ पे हमने क्या किया, डेटा जो वेरिएबल था उसको कुछ मेमोरी एलोकेट करके, मतलब एक एम बी एक एम बी मेमोरी जो है हमने उसको एलोकेट कर दी एंड उसको यहाँ से रिटर्न कर दिया। मतलब कि अगर मैं ओवरऑल बताऊं कि इस फंक्शन के अंदर हमने किया क्या है, तो हमने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करके दिया है, एक इंस्टांस क्रिएट करके दिया है कि डेटा के अंदर जो है एक मेमोरी एक एम बी मेमोरी जो है वो आप ले सकते हो, ठीक है। तो ये करके दे रहा है। अभी आती है मेन की बारी, मेन फंक्शन। तो इसके अंदर क्या किया हुआ मैंने, पॉइंटर ऑफ सम ऑब्जेक्ट, मतलब इसका पॉइंटर का एरे बनाया हुआ है जो कि रिप्रेजेंट करता है एक objects को, ठीक है, जिसके अंदर हम कलेक्शन ऑफ objects रखेंगे, सम objects. तो यहाँ पे मैंने लूप चलाया हुआ है जो कि हजार बारी चलेगी। अब हजार बारी कैसे चलेगी आप कमेंट करके बताएं मेरे को। तो हजार बारी वो इस तरह से चलेगी, आई को मैंने बताया कि जीरो है एंड I जो है वो लेस देन रहेगा थाउजेंड से। अगर जीरो से स्टार्ट हो रहा है तो ऑब्वियसली बात है एक आइटरेशन उसकी भी होगी। तो यहाँ पे हर आइटरेशन पे मैं आई प्लस प्लस कर दे रहा हूँ और हजार से एक कम तक चलेगी, मतलब ये कहाँ तक चलेगी, ट्रिपल नाइन, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है वो कितना हो गया, यहाँ पे एक और ऐड करना पड़ेगा क्योंकि जीरो के लिए भी तो एक आइटरेशन है, तो ये क्या हो गया थाउजेंड, ठीक है। तो ये हजार बारी चला। अब हजार बारी क्या है, उसने इस ऑब्जेक्ट को क्रिएट किया।
अब अगर क्रिएट किया है तो वो कोई ना कोई मेमोरी तो ले रहा होगा। अब मेमोरी लेने के बाद हमने क्या किया, उसको objects जो हमने ऊपर ये एरे वेरिएबल बनाया था इसके अंदर अपेंड करते गए करते गए करते गए करते गए, हजार बारी किया। अब वो कुछ मेमोरी जो है मतलब मान के चलते हैं पाँच सौ एम बी लेके बैठा है, ठीक है। तो पाँच सौ एम बी मेमोरी जो है इसने कंज्यूम कर ली। अब उसके बाद हमारा कोई और टास्क था, पाँच सेकंड ले रहा था जो कि, ठीक है। तो ये पाँच सौ की मेमोरी जो है ये एज it is पड़ी है, हमारा प्रोग्राम जो है यहाँ से एग्जीक्यूट करके ख़त्म हो गया। बट क्या ये मेमोरी फ्री हुई? नहीं हुई। तो इस मेमोरी को बचाने के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पे सिंक डॉट पूल। ये स्विमिंग पूल वाला पूल नहीं है, ये सिंक पैकेज का पूल है, ठीक है। सिंक क्या है, golang का इनबिल्ट पैकेज है, ठीक है। उसके अंदर हम पूल के बारे में समझेंगे कि पूल होता क्या है। अब पूल जो है वो एक रिसोर्सेज का आप कह सकते हो पूल है, ठीक है। जैसे हम स्विमिंग पूल में जाते हैं वहाँ पे क्या होता है, ह्यूमन बींग्स होते हैं, ठीक है। तो वैसे ही ये एक रिसोर्सेज का पूल है जो कि इसके अंदर क्या पाया जाता है, एक न्यू ऑब्जेक्ट जो है वो ये क्रिएट करता है, ठीक है। एक इसके अंदर न्यू मेथड है जो कि फंक्शन कंज्यूम करता है, वो मैं आपको बताऊंगा, आप घबराओ मत। अब इसमें मेजर दो चीज़ें होती हैं, एक तो क्या डॉट गेट, किसी मतलब किसी रिसोर्स को गेट करने के लिए, एंड डॉट पुट किसी रिसोर्स को वापस देने के लिए कि भाई मेरी अब चीज़ें जो हैं वो जहाँ मेरी जो ज़रूरत है वो पूरी हो गई है, अब इसको वापस ले लो। मतलब जितनी उसने मेमोरी यूज़ की थी तो वो क्या कर रहा है, वो वापस कर रहा है। तो आशा करता हूँ यहाँ तक जो है मैं क्लियर हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे दिक्कत क्या है, अब ये प्रोग्राम पूरा रन होता है, ऐसा नहीं है कि ये रन नहीं होता, मैं आपको रन करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखो कितना टाइम ले रहा है, कितना टाइम कंज्यूम कर रहा है। तो अभी जैसे ही इसने रन किया तो देखो मेमोरी यहाँ पे एज it is पड़ी है। तो अभी क्या करेंगे, हम इस प्रोग्राम के अंदर कुछ मॉडिफिकेशंस जो हैं वो करेंगे, then उसके बाद हम समझेंगे कि उससे क्या हो रहा है। तो ये वाली चीज़ हम एज it is छोड़ेंगे एंड उसके बाद ये वाली चीज़ भी जो है हम एज it is छोड़ेंगे एंड उसके बाद क्या है, हम यहाँ पे जो है पूल क्रिएट करेंगे। सिंक पैकेज का यूज़ किया, कर लिया जी। तो उसके बाद डॉट पूल, जैसे कि मैंने आप लोगों को अभी ऊपर बताया था, ठीक है। तो अभी पूल के अंदर मैंने एक न्यू चीज़ बोली थी, न्यू न्यू करके, है ना। तो ये क्या करेगा, हर बारी न्यू ऑब्जेक्ट को क्रिएट करेगा। तो ये क्या लेता है, फंक्शन लेता है, ठीक है। तो ऐसे करके हमने इसको क्या बोला, रिटर्न, किस चीज़ को रिटर्न करना है, क्रिएट ऑब्जेक्ट को, जो कि क्या होगा, एक <coughs> मान लेते हैं इंटरफेस टाइप का होगा, इंटरफेस, ठीक है जी। तो ये हो गया। अब यहाँ पे तो इसके बाद यहाँ पे लगा देते हैं हम कॉमा, तो इसको एक वेरिएबल के अंदर रख लेते हैं ताकि हमें ये पता चल जाए कि ये क्या है, ताकि हम इसको जब भी यूज़ करें तो उस ऑब्जेक्ट से यूज़ कर लें। तो मैंने इसका नाम दे दिया ऑब्जेक्ट पूल, ठीक है जी। तो अभी ये हो गया एक मॉडिफिकेशन। अब मैंने अब मैं बताता हूँ इसके अंदर क्या चीज़ें होंगी। तो अगर मैं इसकी डेफिनेशन पे जाऊँ तो ये क्या बताता है, अब pool must be not copied after first use, तो उसको कहते हैं कॉपी नहीं किया जाता, मतलब ये बहुत बड़ी इसकी डिस्क्रिप्शन है। तो ये क्या कहता है, pool is a set of temporary objects, मतलब ये क्या है, एक सेट ऑफ टेम्परेरी objects है that may individually saved and retrieve, मतलब कि उसको रख भी सकता है और उसको आप मतलब लेन देन कर सकते हो यार, सीधी सी बात में कहना ये है, ठीक है। Pool is safe for use by multiple go routine simultaneously, कि वो कह रहा है कि पूल जो है वो सेफ है अगर आप मल्टीपल गो रूटीन के साथ डील कर रहे हो। अच्छी बात है कि अगर आप पूल यूज कर रहे हो। अब ऐसा भी नहीं है कि आप मान लो कि आपका आपने प्रोग्राम के अंदर मल्टीपल गो रूटीन्स जो हैं वो यूज़ किए हैं, बट कोई हैवी ऑपरेशन जो है वो नहीं हो रहा, तो आपने वहाँ पे पूल यूज़ कर दिया, ठीक है, कर सकते हो, बट ज़रूरी नहीं है कि हर बारी आपको करना ही है, ठीक है। ये भी चीज़ याद रखना। हैवी ऑपरेशंस मैं आपको आगे बताऊंगा कि हैवी ऑपरेशंस कौन से होते हैं, ठीक है। तो ये इसका एक स्ट्रक्ट है, हमने क्या चीज़ यूज़ की है, ये वाली चीज़ यूज़ की है। आगे पूल को लेके गेट वाले और पुट वाले मेथड जो हैं इन्होंने इंप्लीमेंट कर रखे हैं, जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। गेट वाला ये रहा और पुट वाला मैंने अभी आपको दिखाया है। तो ये सारा क्या करता है, मेमोरी को फ्री करता है, मेमोरी को एलोकेट करता है। तो अभी हम क्या और मॉडिफिकेशंस करेंगे, तो यहाँ पे जो ये हमने ऑब्जेक्ट बनाया है, ठीक है, इसको करेंगे गेट, यहाँ पे देंगे गेट। तो गेट क्या करेगा हमारा, अब हम ऊपर जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमें टाइप कास्टिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि जो गेट है वो क्या रिटर्न करता है, एनी करता है, मतलब उसको नहीं पता कि इसके अंदर क्या आ रहा है, बट हमें तो पता है ना गेट के अंदर क्या आ रहा है, क्रिएट ऑब्जेक्ट आ रहा है, जो कि हमने एक इंटरफेस टाइप का ले रखा है, ठीक है। इंटरफेस को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे कि उसके अंदर हमें पता है ना एक्चुअल कौन सा आ रहा है डेटा, कौन से टाइप का डेटा आ रहा है, तो हमने यहाँ पे वो टाइप दे दी, कौन से टाइप का था, पॉइंटर ऑफ सम ऑब्जेक्ट, ठीक है। अगर नहीं समझ आया मैं दोबारा बता देता हूँ। हमने एक यहाँ पे क्या किया था, सिंक डॉट पूल में एक न्यू फंक्शन के साथ, मतलब कि हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया था न्यू, ठीक है। तो ये फंक्शन क्या लेता था, एनी को रिटर्न करता था, मतलब उसको नहीं पता कि आप क्या रिटर्न कर रहे हो। तो जब पता ही नहीं है तो यहाँ पे इंटरफेस आ सकता है, क्योंकि इंटरफेस क्या होता है, एक कुआं है जिसके अंदर आप कोई भी डेटा टाइप जो है वो डाल सकते हो, ठीक है। तो हमने यहाँ पे इसको रिटर्न कर दिया।
अब ये क्या रिटर्न कर रहा था, ये पॉइंटर ऑफ this return कर रहा था। अब ये तो हमें पता था। तो अभी गेट करते टाइम पे हमने क्या किया, उसको बता दिया कि जो गेट में आएगा डेटा वो इस टाइप का होगा, ठीक है। आशा करता हूँ आपको ये चीज़ जो है वो क्लियर होगी होगी। तो अब इसमें ऑब्जेक्ट करेंगे, अब इस वाले ऑब्जेक्ट को कमेंट कर देंगे। Then उसके बाद हमने ऑब्जेक्ट को अपेंड करा लिया। Then उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पे अपना जो भी टास्क हम कर रहे थे, जहाँ हमने प्रोग्राम को रोका हो तो वो किया। Then अब ये तो हो गया कि हमने न्यू objects बना लिए, ठीक है। अब हम उसको रिटर्न भी तो करेंगे कि हमारा जैसे ही काम पूरा हो गया तो हम एक रेंज लूप चलाएंगे जिसके अंदर क्या होगा, हम objects को रिटर्न कर रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं रेंज लूप लगा देता हूँ। किसके ऊपर लगाएंगे हम, objects के ऊपर लगाएंगे। Objects के ऊपर लगाने के बाद हमने क्या किया, O B J dot sorry यहाँ पे ऑब्जेक्ट पूल डॉट पुट। अब पुट के अंदर हम क्या पास करेंगे, ओ बी जे। तो ये क्या रिटर्न, ये क्या करेगा, हमने जितने भी यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट किए थे ये उनको वापस से रिटर्न कर देगा यहाँ पे, ठीक है। तो उसके बाद क्या है, हमारी मेमोरी सेफ है, हमारी जो प्रोग्राम है वो कोई एक्स्ट्रा मेमोरी जो है वो कंज्यूम नहीं कर रहा। तो इसको रन करके देखते हैं अभी कितना टाइम लेता है। तो ये भी कुछ टाइम लेगा क्योंकि यहाँ पे क्या है, हम साथ ही साथ उस चीज़ को रिटर्न नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अगर मैं इस चीज़ को यहाँ से हटा के, इस चीज़ से हटा के यहाँ पे लगा दूँ तो अब क्या हो गया कि मैंने उसको बोला कि जैसी मेरी मेमोरी आई मैंने अपना काम किया एंड उसको मैंने रिटर्न भी कर दिया। तो यहाँ पे अगर इसको अभी रन करते तो ये भी वैलिड है, ठीक है। वो डिपेंड करता है कि आप कैसे चीज़ों को रन करते हो, कैसे किस स्कोप में यूज़ करते हो वेरिएबल्स को, वैल्यूज़ को, ठीक है। तो ये अभी भी सही चल रहा है। तो अब बारी आती है एडवांस प्रोग्राम की। Advance program in the sense के हम इसको गो रूटीन के अंदर कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं। तो अभी हम थोड़ा सा इस प्रोग्राम को रेक्टिफाई करेंगे, मतलब थोड़ा सा चेंज करेंगे। तो जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है हम वो वो चीज़ें रख लेंगे, बाकियों को यहाँ से ख़त्म कर देंगे। तो यहाँ पे इस वेरिएबल की नीड नहीं, इसकी जगह हम कुछ और करते हैं। तो इससे आपको कंसेप्ट जो है वो और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं रखता हूँ नंबर मेमोरी पीसीज रख देता हूँ, क्योंकि हम देखेंगे कितनी बारी वो चीज़ें जो हैं वो हुई, मतलब कितनी बारी हमारी मेमोरी जो है पूल के साथ अलॉट हुई और कितनी बिना पूल के बाद साथ अलॉट हुई, ठीक है। तो यहाँ हो गया ये। अब ये एक इंटीजर टाइप का होगा, बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू क्या रहेगी, जीरो रहेगी, क्योंकि हमें ये भी देखना है ना कि पूल ने कितनी बारी उस चीज़ को इनिशिएट किया, ठीक है ना। अब विदाउट पूल भी हम देखेंगे और विद पूल भी हम देखेंगे। तो यहाँ पे क्रिएट ऑब्जेक्ट ऐसे ही रहेगा। तो इसके अंदर बस एक मॉडिफिकेशन होगा, वो क्या है, हम इस चीज़ को यहाँ पे क्या करेंगे, प्लस प्लस करेंगे। इसका रीज़न ये है कि हमें पता चल सके कि पूल के साथ ये कितनी बारी इस चीज़ को क्रिएट करता है, ठीक है। तो उसके बाद क्या है, यहाँ पे हम एक वेरिएबल जो है वो डिक्लेयर करेंगे, कॉन्स्ट, मतलब कॉन्स्ट डिक्लेयर कर लेते हैं, जो कि नंबर मतलब यहाँ पे लिख देते हैं वर्कर, ठीक है। तो ये किस ये किस टाइप का रहेगा, मतलब मैक्स वैल्यू देते हैं इसको, तो एक सौ एक हज़ार चौबीस इंटू एक हज़ार चौबीस, ये कुछ वैल्यू आई है, ठीक है, एक हज़ार चौबीस। तो इतने वर्कर रहेंगे, मतलब हमारी इतनी गो रूटीन्स रहेंगी, क्योंकि ये काफ़ी बड़ी वैल्यू बन जाएगी अगर हम इसको कैलकुलेट करके देखें तो ये अराउंड अराउंड इतनी वैल्यू बन जाएगी, जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ठीक है। तो अभी क्या है, इसके अंदर और मॉडिफिकेशन करें, हमें वेट ग्रुप्स की भी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि अगर गो रूटीन यूज़ कर रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है ना कि वेट ग्रुप हमें लगाने पड़ेंगे। तो यहाँ पे सिंक पैकेज तो हमने यूज़ कर ही रखा है, तो उसमें से हम वेट ग्रुप्स को जो है यहाँ पे लगा लेते हैं। Then अब क्या है, फॉर लूप जीरो से स्टार्ट होगा, चलेगा कहाँ तक, वर्कर तक, ठीक है। हज़ार को हटा देते हैं और ज़्यादा बारी चलाते हैं इसको ताकि मज़ा आए। अब मैंने वर्कर क्यों यूज़ किया, अब कई लोगों का यहाँ पे क्वेश्चन होगा वर्कर क्यों यूज़ किया यार जब थाउजेंड लिखा हुआ था। तो बेसिकली इसका मतलब यही है कि वर्कर इसीलिए यूज़ किया क्योंकि ये काफ़ी बड़ा नंबर बन जाएगा, तो एक वेरिएबल में हम कितना मर्जी बड़ा नंबर बना लें, ठीक है इसको। और दूसरा रीज़न ये है कि मल्टी इतनी गो रूटीन्स हम बनाएंगे इसके अंदर, सबसे बड़ा रीज़न ये है इतनी गो रूटीन्स हम बनाएंगे इसके अंदर, तो इसीलिए मैंने इसको ऐसे एक वेरिएबल के अंदर लिख लिया। उसके बाद W G dot add one, अब इसका मतलब मेरे को नहीं लगता कि आप लोगों को बताना पड़ेगा, इसका मतलब क्या है आप लोग प्लीज़ कमेंट करके बताएं मेरे को। इस चीज़ को भी हटा देते हैं, इस चीज़ को भी रिमूव कर देते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे गो फंक दिस, इसको कॉल कर लेते हैं। Then अब ये चीज़ें जो हैं इसको कंट्रोल एक्स एंड इसके अंदर मूव कर देते हैं। तो हमने क्या किया है, ऑब्जेक्ट को यहाँ पे गेट किया एंड ऑब्जेक्ट को यहाँ पे यूज़ करने के बाद, मतलब जो भी हमने फंक्शनैलिटी करनी थी करने के बाद यहाँ पे उसको रिटर्न कर दिया पूल के अंदर। एंड उसके बाद गोरूटीन को बोल दिया कि we are done with our work. And उसके बाद गोरूटीन क्या करेगी, यहाँ पे वेट करेगी, मतलब सॉरी वेट ग्रुप्स क्या करेंगे, यहाँ पे वेट करेंगे टिल that के गोरूटीन जो हैं वो अपना काम पूरा ना कर लें। उसके बाद हम इस चीज़ को भी हटाते हैं, इस चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे डन के साथ हम उस नंबर को जो है जो हमने ऊपर लगाया था वो भी लगा लेते हैं। तो थोड़ा सा इसको समझते हैं। अब दूसरी बारी मैंने यहाँ पे क्या है मॉडिफाई किया, मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल बनाया जो कि इंटीजर टाइप का, बाय डिफॉल्ट उसकी वैल्यू जीरो है। मैंने ये इसीलिए बनाया क्योंकि हम ये देख सकें कि गो रूटीन्स जो हैं, जो हमारे वर्कर हैं, ठीक है, वो कितनी बारी ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज करते हैं और कितनी बारी रीयूज करते हैं। मतलब हमें इससे ये पता चल जाएगा कि अगर मेरी लूप चल रही है, मतलब अगर मैं बात करूँ दस हज़ार बारी, वैसे तो एक लाख से ऊपर है, ठीक है, अगर ये लूप चल रही है दस हज़ार बारी, तो मैं देखना चाहता हूँ दस हज़ार वर्कर में से कितने वर्कर्स ने न्यू ऑब्जेक्ट क्रिएट किया और कितनों ने रीयूज कर लिया, मतलब हम माइनस कर लेंगे, ऑब्वियसली बात है, राइट। तो ये हो गया। उसके बाद इसीलिए मैंने इसको यहाँ पे प्लस प्लस कर दिया। एंड उसके बाद क्या है, हमने इसको यहाँ पे प्रिंट करवाया। Then हमने वेट ग्रुप्स इंप्लीमेंट किए। वेट ग्रुप्स को पता लग गया होगा आपको क्यों इंप्लीमेंट किया, क्योंकि हम गो रूटीन्स के साथ डील कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हमने लगाया, गो रूटीन्स, ठीक है जी। एंड हमने बताया है कि हर लूप के अंदर एक गो रूटीन रहेगी। अगर आप इसको बाहर डिक्लेयर करना चाहते हैं लाइक this, तो आप बाहर भी कर सकते हो, आपको बस इसके अंदर वर्कर जो है वो इनिशियलाइज करने पड़ेंगे, राइट। तो हम इसको एज it is रहने देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Then उसके बाद हमने गो रूटीन इंप्लीमेंट किया। गो रूटीन को बताया, क्या बताया कि भाई ऑब्जेक्ट बना, ऑब्जेक्ट को यूज़ कर। यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, सम यूज, एंड उसके बाद या इसको हम लिख सकते हैं टू do stuff, ठीक है, तो ये भी सही रहेगा ना। तो उसके बाद हमने क्या किया, इसको वापस कर दिया। Then हमारा गो रूटीन जो है वो डन, यहाँ पे उसने वेट किया सारी गो रूटीन्स का, एंड उसके बाद यहाँ पे फाइनली हमने ऑब्जेक्ट को प्रिंट करवा लिया, और सॉरी जितने भी हमने आइटरेशंस न्यू ऑब्जेक्ट क्रिएट किए थे उनको प्रिंट करा लिया। तो यहाँ पे गो रन करते हैं तो देख सकते हैं आप कितना बड़ा डिफरेंस हुआ। यहाँ पे देखिए ज़रा कितना बड़ा डिफरेंस हुआ। यहाँ पे इसने क्या किया, एक सौ पंद्रह बारी ही सिर्फ न्यू ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट किया, बाकी बारी इसने रीयूज किया। तो अगर आप चाहते हैं कि रीयूज वाला हटा के मेरे को सिंपली तरीके से दिखाओ, तो मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। अब ये सिर्फ क्रिएट क्रिएट करेगा, तो अभी देखते हैं कितना बारी क्रिएट करेगा। अब ये थोड़ा सा टाइम लेगा क्योंकि हर बारी हर आइटरेशन पे क्रिएट करेगा। रिक्वेस्ट कितनी हुई, कितनी गो रूटीन्स हैं, काफ़ी ज़्यादा हैं। कितनी है, एक हज़ार चौबीस इंटू एक हज़ार चौबीस, मतलब बहुत ज़्यादा गो रूटीन्स हैं। तो देख सकते हैं आप कितना ज़्यादा टाइम ले गया है। तो देखते हैं एंड में क्या काउंट आता है। तो अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे दें, कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी वीडियोस जो हैं वो कैसी लग रही हैं। चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ही लें क्योंकि हम ऐसे मज़ेदार टॉपिक जो हैं वो लेके आते रहते हैं। तो देख सकते हैं आप यार कितना टाइम ले रहा है। अगर हम रीयूज़ कर रहे होते, अगर हमने प्रीवियस कोड लिखा होता तो आप देख सकते हैं हम कितनी मेमोरी को सेव कर सकते थे। तो ये होती है, देखो मेरा पीसी भी हैंग करने लग गया यार। तो अभी मैं इसको बंद करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं नहीं चाहता कि मेरा पीसी हैंग करे, तो इसको हम रिवर्ट कर लेते हैं।
तो ये था प्रीवियस प्रोग्राम। तो अभी देखते हैं अभी कितना टाइम लेगा, ये कितने बारी रिकॉर्ड क्रिएट करेगा। तो अभी इसने इक्यानवे यूज़ किया। तो मतलब ये है कि अभी वर्कर के ऊपर डिपेंड करता है ना वो कितनी तेज़ी से काम करता है और कितनी जल्दी रिसोर्सेज हैं जो वो फ्री करता है। तो आशा करता हूँ आप लोगों को अभी चीज़ें समझ में आने लगी होंगी कि concurrency के अंदर अब हम चीज़ों को कैसे यूज़ करें, कैसे हम ऑप्टिमिस्टिक कोड जो है वो लिख सकते हैं, कैसे जो है हम इस चीज़ को बड़े अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अभी बारी आती है, कुछ लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि ठीक है यार, हमने ऑब्जेक्ट तो यहाँ पे क्रिएट कर लिया, मतलब गेट से तो क्रिएट कर लिया, अगर मैं वापस ना करूँ तो क्या होगा। ठीक है भाई, वापस मत करो, कोई दिक्कत नहीं है, बट यहाँ पे फिर अगर आपका मेमोरी लीकेज होता है ना तो मेरे को मत बोलना, फिर मत बोलना कि गुरुजी आपने बताया नहीं, ठीक है। तो मेमोरी लीकेज हो जाएगा, मेमोरी कंज्यूम्ड रहेगी, गार्बेज कलेक्ट मतलब गार्बेज वैल्यूज जो हैं वो आपके प्रोग्राम में पड़ी रहेंगी, आपके मतलब टोटली वेस्ट ऑफ मेमोरी है, टोटली वेस्ट ऑफ मेमोरी। तो सिंक डॉट पूल का आपका बड़ा ही यूजफुल तरीका है जिससे आप इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करके सीख सकते हैं। तो आशा करता हूँ आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें जो है वो सीखने को मिली होंगी। अब बारी आती है हैवी ऑपरेशंस की। जैसा कि मैंने वीडियो के अंदर बताया था कि <clears throat> हैवी ऑपरेशंस क्या होते हैं। पहला मतलब पहला क्या है यार, हैवी ऑपरेशंस वो होते हैं जैसे अभी के लिए मैंने तो ये बोल दिया कि ये एक हैवी ऑपरेशन था, but instead of this you are you can use के लाइक डी बी कनेक्शन जो है वो हर बारी क्या होता है, हैवी ऑपरेशन होता है, क्योंकि कनेक्शन बनाना then client को रिवर्ट करना टू अ वेरिएबल, तो वो बड़ा ही हैवी ऑपरेशन है। तो उसके ऊपर आप पूल यूज़ कर सकते हो, ठीक है, बिटवीन the goroutines and जो भी आप यूज़ करना चाहो। तो ये एक हैवी ऑपरेशन है। तो इसी से सिमिलर ऑपरेशंस जो होते हैं, लाइक आप रेडिस यूज़ करो तो रेडिस के साथ भी सेम चीज़, लाइक अगर आप कोई ब्लॉकचेन की कनेक्टिविटी, कोई भी चीज़ की कनेक्टिविटी कर रहे हो तो आपको कंसीडर करना होगा that called be a heavy operation, ठीक है। आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो जो है वो समझ में आ चुका होगा, इंटरेस्टिंग लगा होगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching guys. जय श्री राम।